ओम नमस्षिवाय जै महाकाल जिस बेक्ती पर लच्मी नाराण की किरपा रहती है वो हर छेत में सफलता हासिल करता है आपने तुलसी के पौधे में जल दूद आज चढ़ाने के बारे में जरू सुना होगा लेकिन क्या आप तुलसी को गन्य का रस अर्पित करने के बारे में सुने है अगर नहीं तो आए जानते हैं कि तुलसी जी को गन्य का रस चाणाने से क्या होता है जोति सास के अंशार गन्य के रस खो तुलसी की पौधे में डालना सुभ होता है हर मास की पंचमीतित के दिन एक लोटे में थोड़ा सा गन्य के रस को लेकर साथ बार अपना न बेउसाय में लगा रहता है अगर वो हर मास की पंचमीतित पर गन्य के रस को अपने हाथ में लेकर और साथ बार अपना नाम और गोत्र बोलकर तुलसी में डाल देता है तो वो अपने बेउसाय से तीन साल में करौणपती तक बन सकता है हर हर महादेव